हलो इस्टूडेंट वेलकम टूबेक माई यूटूब चैनल डीकेलाइफर स्टड़ी में आपका स्वागत है तो चलिए फैंट जैसा कि देख सकते हैं कि पार्टली पुत्रा इंवर्सीटी के दोवारा यहां पे सस्त्र यहां पे 23-27 के लिए यहां पे PPU यानि पार्टली प कि देख सकते हैं कि PPU में जो 22 से ग्रेजुएशन में नामंकन के लिए यहां पे आवेधन की पड़किरिया को सुरू होने वाला है जैसा कि देख सकते हैं कि यहां पे साफ साफ बताया गया है कि पार्टली पुत्रा विश्विद्याले ने नए नियम बाली जो चार वर्सी देख सकते हैं यहां पे चार वर्सी है जो यहां पे कोर्स हैं जिसको लेकर यहां पे आवेधन की पड़किरिया यहां पे 22 मई से यहां पे सुरू होने वाली है देख सकते हैं यहां पे 120,000 सीटों पर यहां पे इस वार होने वाली है दाखिला तो चलिए यहां पे जैसा कि देख सकते हैं कि यहां पर साफ साफ बताया गया है कि 22 माई से यहां पर online نامंकर की पड़किरिया का प्ररारंब करने पर देख सकते हैं हरी ज़ंडी दी यहां पर दी गई है 3 चर्णों में कटप सुची के अनुसार ही यहां पर 2 जुलाई तक देख सकते हैं दो जुलाई तक पूरी कर ली जाएगी इसके बाद 4 जुलाई से नए सस्त्र की कच्छा यहां पे परारंभ की जाएगी जैसा कि देख सकते हैं कि यहां पे साफ साफ बताया गया कि 22 मई से यहां पे पाटली पुत्रा इंवर्सिटी में जो आवेधन की पड़किरिया है वहा लास्ट जो देख सकते हैं कितना कटप आने वाला है आपको सभी जानकारी देते देख सकते हैं यह ओपीसियल नोटीस भी यहां पे जारी कर दिया गया पाटली पुत्रा इंवर्सिटी की तरफ से तो चलिए ओपीसियल नोटीस हम लोग देख लेते हैं जैसा कि देख सकते हैं कि पाटली पुत्रा इंवर्सिटी के दोवारा यह ओपीसियल नोटीस भी यहां पे साफ साफ जारी कर दिया गया जो देख सकते हैं यहां पे बीस पाँच दो हजार तेश को यहां पे देख सकते हैं कि जो बात की जाए यहां पे देख सकते हैं कि त 23-27 के लिए यहां पर देख सकते हैं साफ साफ बताया गया 23-27 के लिए यहां पर 22 माई से ओनलाइन की पड़किरिया सुरू देख सकते हैं सुरू होने वाली है और देख सकते हैं यहां पे साफ साफ बताया गया है कि 22 से इसका स स्टूर चूर रहे लाएक कितना 7 जून उसके बारsh तो देख सकते हैं यहां पर 9 जून को आने वाला है और यहां पर देख सकते हैं कि लाश्ट डेट ऑफ वेरिपीकेशन जो फर्स्ट मैट लिस्ट का एडविशन हो जाएगा उसका वेरिपीकेशन का डेट 18 जून तक होने वाला है कितना 18 जून बात की जाएं यहां पर सिकेंड मैट लिस्ट की तो देख सकते हैं यहां पर सिकेंड मैट लिस्ट है जो यहां पर 19 जून को जारी किया जाएगा कब जारी किया जाएगा 19 जून को जारी किया जाएगा और इसका जो एडिविशन की परकिरिया सुरू होने वाला है वह 25 जून से यहाँ पे देख सकते हैं 25 जून से सुरू होने वाला है और लास्ट भेरिपिकेशन है वह 26 जून यहाँ पे देख सकते हैं 26 जून बताया गया है उसके बाद बात की जाए यहां पर 3rdrd matter list की देख सकते हैं फ़र्डव मैट लिष्ट की बात की जाए तो 3rd matter list है वह 27 जून को जारी होने वाला है और इसका ना देख सकते हैं advison की पडकिरिया सुरू होने वाली है कब तो 2 जुलाई को सुरू होने वाली है और इसका जो last date verification के 3 जुलाई रखा गया है उसके बाद बात की जाई यहाँ पे देख सकते हैं कि जो online registration for attendance जो student for session यहाँ पे 23-27 के लिए यहाँ पे देख सकते हैं last 4 जुलाई रखा गया है उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं इस बार यहाँ पे partly पुत्रा इंवर्सीटी की तरफ से यहाँ पे देख सकते हैं साफ साफ बताया गया कि स्पोर्ट एडविशन की जो लिस्ट है वह नहीं जारी की गई है देख सकते हैं आपको तीन ही मैट लिस्ट यहाँ पे जारी होने वाला देख सकते हैं फर्स सेकेंड और थर्ड मैट लिस्ट इसमें कूल सीट की बात की जाए तो एक लाख बीस जार सीटों पर यहां पे नामंकन की पड़किरिया सुरू होने वाली है तो चलिए देख सकते हैं बाइस मैं से आप लोग फटा-फट ऑनलाइन आवेधन कर लिजिए देख सकते हैं ऑनलाइन आवेधन के लिए यहां पे 300 और एडवीशन प्रोसेस बील द कॉंटेक्ट जो एडवीशन है वहां देख सकते हैं मैट लिष्ट आने के बाद ही आपको वहां पे देख सकते हैं जिस भी कोलेज में आप लोग दाखिला लेना चाहते हैं उसको आप लोग first session में रखें यानि first number में रखें ताकि उसमें ह कि आपका कटप जाएगा और आप लोग फर्स्ट कटप में ही आप लोग एडविशन ले लीजिएगा नहीं तो देख सकते हैं बहुत काफी प्रोब्लम होता इसमें तो चलिए आई होप आप लोग समझ गए होंगे तो वीडियो को लाज तक बने रहे हैं चैनल पर पहली बा बार